जय हिंद दोस्तों, आज की यह वीडियो यूपी पुलिस की तैयारी करने वाले युवाओं के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको यह बताऊँगा कि अगर आप यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पहले से ही क्या क्या डॉक्यूमेंट बनवा के रखना है और फॉर्म अप्लाई करते समय आपका क्या क्या डॉक्यूमेंट लगता है और फॉर्म भरने के बाद आपका किस किस टाइम पे क्या क्या डॉक्यूमेंट लगता है। टोटल ए टू जेड जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। और मैं ये बात सौ परसेंट गारंटी के साथ बोल रहा हूँ कि अगर आपने आज की मेरी ये वीडियो पूरी देख ली तो आपको कहीं भी पूरे यूट्यूब चैनल या फिर कहीं गूगल सर्च करने की ज़रूरत नहीं है कि भाई यूपी पुलिस भर्ती में क्या क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं। टोटल ए टू जेड जानकारी आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। और आप मैं सौ परसेंट गारंटी के साथ आपको यह भी बोल रहा हूँ कि जिस प्रकार से मैं आपको यूट्यूब चैनल पे आप इस वीडियो में आप देख रहे हैं मेरी, जिस प्रकार से मैं आपको इसमें समझाने वाला हूँ डॉक्यूमेंट के बारे में, पूरे यूट्यूब चैनल पे किसी ने इस प्रकार से आपको नहीं समझाया होगा। और सबसे पहले बात कर लेते हैं यूपी Police Constable का फॉर्म भरते समय आपका क्या क्या डॉक्यूमेंट लगता है। तो सबसे पहला है टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट, उसके बाद Aadhaar card, passport size photo, caste certificate, domicile, और इसके अलावा अगर आपके पास में एनसीसी सर्टिफिकेट है या फिर आपके पास स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है तो वो आप लगा सकते हैं फॉर्म भरने के टाइम पे ही, तो आपको कुछ वहाँ पे बोनस अंक मिल जाता है यूपी Police Constable के एग्जाम में। और अगर आप पहले से यूपी पुलिस में होमगार्ड रह चुके हैं तो उसका आप सर्टिफिकेट लगा सकते हैं, उसमें भी आपको एग्जाम में कुछ बोनस अंक मिल जाएगा। और बात करते हैं यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट की बात आ जाती है, तो कास्ट सर्टिफिकेट में जो जनरल वाले हैं उनका तो कास्ट सर्टिफिकेट नहीं लगता, लेकिन एससी, एसटी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों का सर्टिफिकेट अगर आपको चाहते हो भाई आपको कुछ आरक्षण मिल जाए, कुछ लाभ मिल जाए इसमें, तो आप अपना कास्ट सर्टिफिकेट लगा सकते हो। आपको पता भाई एससी, एसटी और ओबीसी वाले को तो आरक्षण मिलता ही है, साथ में ईडब्ल्यूएस कैटेगरीज जो बिलोंग करते हैं उनको मिलता है। ईडब्ल्यूएस यानी कि ईडब्ल्यूएस में तो जनरल वाले ही आते हैं, तो ईडब्ल्यूएस के बारे में काफ़ी बताऊंगा मैं आपको किस प्रकार से जनरल कैटेगरी वाले ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट बना के लाभ ले सकते हैं, तो ये बात मैं आगे वीडियो में बताऊंगा। तो पहले ये क्लियर हो गया हमारा यहाँ का भाई कि फॉर्म भरते समय हम आप क्या क्या सर्टिफिकेट मतलब डॉक्यूमेंट लगेगा यहाँ पे, ये क्लियर हो गया।
और अब बात कर लेते हैं, जब हम यूपी पुलिस का एग्ज़ाम देने जाते हैं तो हमें उस टाइम पे क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना होता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ, जब हम यूपी पुलिस का फॉर्म भरते हैं तो हमारे पास वो एडमिट कार्ड आता है एग्ज़ाम के लिए। तो एडमिट कार्ड के साथ में हमें Aadhaar card, PAN card, driving licence, इनमें से कोई एक प्रूफ लेके जाना होता है और साथ में दो फ़ोटो लेके जाना होता है। फ़ोटो कभी कभी लेके भी जाना होता है कभी कभी नहीं भी लेके जाना होता है। जब आपका यूपी पुलिस का एडमिट कार्ड आता है तो उसके नीचे लिखा रहता है कि भाई आपको जब आप एग्ज़ाम देने जाओगे तो आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है वहाँ पे। एडमिट कार्ड जब आपका यूपी पुलिस का आएगा तो वहाँ पे नीचे सब लिखा रहता है तो आपको वो पता चल जाएगा। तो दोस्तों ये क्लियर हो गया आपका भाई। और जब आप यूपी पुलिस का एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं तो उसके बाद में आपका होता है डीबीपीएसटी। डीबीपीएसटी यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फ़िज़िकल स्टैंडर्ड टेस्ट। डीबीपीएसटी में आपको जितने भी आपने फॉर्म भरने के टाइम पे डॉक्यूमेंट लगाए थे, ये सभी डॉक्यूमेंट आपके लगेंगे। और साथ ही आपका जो एडमिट कार्ड होता है जिससे आप एग्ज़ाम देने जाते हैं वो लगेगा और साथ में एप्लीकेशन फॉर्म लगेगा। यानी कि जब आप फॉर्म अप्लाई कर रहे थे उस टाइम का जो प्रिंट आउट होता है वो आपको चाहिए होता है इसमें। पीएसटी यानी कि फ़िज़िकल स्टैंडर्ड टेस्ट, इसमें बस इतना ही होता है, जो लड़के होते हैं उनकी हाइट और चेस्ट नापी जाती है और जो लड़कियाँ होती है उनकी हाइट और वेट नापी जाती है। उसके बाद में फ़िज़िकल के लिए अलग से बुलाया जाता है। तो डीबीपीएसटी आपको पता चल गया भाई क्या होता है, उसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं आपको ये भी पता चल गया होगा। और जब आपका यूपी पुलिस का डीबीपीएसटी क्लियर हो जाता है तब उसके बाद में आपको फ़िज़िकल टेस्ट के लिए बुलाया जाता है, जिसमें फ़िज़िकल टेस्ट में आपकी रनिंग करवाई जाती है और शायद इसमें लॉन्ग जंप और हाई जंप भी करवाया जाता है। तो इसके बारे में मैं कंफर्म नहीं हूँ, ये मैं पुलिस वालों से बात करके आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो आपका जब डीबीपीएसटी क्लियर हो जाता है यूपी पुलिस का, तो उसके बाद में आपको एक फ़िज़िकल टेस्ट के लिए बुलाया जाता है, इसमें आपको पता है। तो इसमें आपको एक कॉल लेटर मिलता है जो कि एडमिट कार्ड की तरह होता है। तो इसमें एडमिट कार्ड के जो आपको कॉल लेटर मिलता है उसमें नीचे लिखा रहता है कि आपको जब आप फिजिकल टेस्ट के लिए जाओगे तो आपको कॉल लेटर के साथ में और क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है। तो आपका यहाँ तक क्लियर हो गया भाई कि फिजिकल टेस्ट में क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है हमें।
और अब हम बात कर लेते हैं, जब हम यूपी पुलिस का मेडिकल के लिए जाते हैं तो उस टाइम पे हमें क्या क्या डॉक्यूमेंट लगता है हमारा। ये सबसे मेन डॉक्यूमेंट है यहाँ के यहाँ के बारे में आपको नहीं पता तो कुछ भी नहीं पता। तो आप बात करें मेडिकल के टाइम पे क्या क्या डॉक्यूमेंट लगता है आपका। तो मैं आपको बता दूँ भाई, जब आपका फ़िज़िकल टेस्ट क्लियर हो जाएगा तो आपका मेडिकल के लिए एक अलग आपको एडमिट कार्ड की तरह ही आपको मिलता है, जो भी कॉल लेटर या एडमिट कार्ड बोल बोलूँ मैं उसे। तो जब आपका फ़िज़िकल क्लियर होने के बाद में आपका मेडिकल के लिए आपको बुलाया जाएगा और वहाँ पे आपका सेम डॉक्यूमेंट लगेगा, जो कि डीबीपीएसटी में आपके डॉक्यूमेंट लगे थे, वो सभी डॉक्यूमेंट लगेंगे और साथ में आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट लगेगा, जो कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट तीन प्रकार के होते हैं। एक तो आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट होता है जो कि आपको स्कूल से मिलता है, और एक होता है ग्राम प्रधान का कैरेक्टर सर्टिफिकेट, और एक होता है जो कि आपका पुलिस स्टेशन से कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनता है। ये तीन सर्टिफिकेट हो गए। और अगर आप शहर से बिलोंग करते हैं जहाँ पर ग्राम प्रधान का सिस्टम खत्म हो चुका है, तो वहाँ पे आपका सभासद का कैरेक्टर सर्टिफिकेट लगता है। तो इतना क्लियर हो गया आपका। और इसके अलावा दो संभ्रांत व्यक्तियों का भी कैरेक्टर सर्टिफिकेट लगेगा। दो संभ्रांत व्यक्ति यानी कि दो आपके जो भी पड़ोसी होंगे, मोहल्ले के आसपास के जो भी रहने वाले होंगे, उनके द्वारा आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनता है। ये कैरेक्टर सर्टिफिकेट का फॉर्म आपको जो कचहरी है और जो भी तहसील वहसील है, वहाँ पे आपको इसका मिल जाएगा। तो वहाँ से लेकर आप फॉर्म वॉर्म भर लेना और जो भी ये इनका साइन वाइन करवा लेना वहाँ पे, जो भी आपके पड़ोसी रिश्तेदार जो भी है, उनके द्वारा आपका कैसा कैरेक्टर है। तो बस यही लगेगा और कुछ भी नहीं है इसमें। तो डॉक्यूमेंट के बारे में मैंने आपको टोटल ए टू जेड जानकारी तो दे दी है इस वीडियो में, कोई दिक्कत तो है नहीं वैसे। तो दोस्तों मैंने आपको ई डब्ल्यू एस के बारे में बताया था स्टार्टिंग के वीडियो में कि भाई जनरल कैटेगरी वाले ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट बनवा के किस प्रकार से आरक्षण का लाभ उठा सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं ई डब्ल्यू एस क्या है। ई डब्ल्यू एस यानी कि जो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट होता है, ये है कि जो जनरल कैटेगरी में जो आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग के लोग हैं, जो गरीब परिवार परिवार से जो बिलोंग करते हैं, जो जनरल कैटेगरी से भी आते हैं और ऊपर से गरीब होते हैं, तो उन लोगों के लिए सन 2019 में ही भारत सरकार द्वारा 103वें संविधान संशोधन के तहत में 10 परसेंट का कोटा लागू किया गया था। तो ये चीज़ जनरल कैटेगरी से बहुत सारे भाई हैं जिनको पता नहीं रहता। तो इस वीडियो को और भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर शेयर कीजिए, जो और भी जो भाई है, जो जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और ऊपर से गरीब घर से बिलोंग करते हैं। तो वहाँ तक उनके, वहाँ तक इन, ये वीडियो वहाँ तक पहुँचाओ वीडियो, जिनको ये इस चीज़ के बारे में नहीं पता। तो मैं आशा करता हूँ आपको मेरी दी हुई जानकारी अच्छी लगी होगी। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।